भारतीय अदाकारा anushka sharma ने अपने साथी अदाकार ranveer singh के साथ रोमानवी फिल्म करने के बावजूद उन्हें डेट ना करने की असल वजह पर से पर्दा हटा दिया। anushka sharma ने साल 2008 में फिल्म rab ne bana di jodi से बॉलीवुड में डेब्यू दिया, जिसके बाद वो साल 2010 में फिल्म badmaash company में शाहिद कपूर के साथ जलवागर हुई और उसी साल दिसंबर में उनकी फिल्म band baaja baaraat रिलीज हुई, जो ranveer singh की डेब्यू फिल्म थी। दोनों की ऑन स्क्रीन जोड़ी को बेहद पसंद किया गया था, लेकिन दोनों ने एक दूसरे को डेट नहीं किया, जिसकी वजह फैंस हमेशा से जानना चाहते थे, क्योंकि बॉलीवुड की ये रीत रही है कि ऑन स्क्रीन पसंद की जाने वाली जोड़ी लाजमी एक दूसरे को डेट करती है और बाज जोड़ियां तो शादी भी कर लेती हैं। anushka sharma ने साल 2011 में अदाकारा simi garewal के शो में बतौर मेहमान शिरकत करते हुए इस सवाल का जवाब दिया था। simi garewal ने मद्दाहों की जानिब से किया जाने वाला सवाल anushka sharma से पूछा कि उन्होंने ranveer singh को डेट क्यों नहीं किया। anushka sharma ने जवाब दिया कि मैं ranveer singh की तरफ माइल जरूर हुई थी, लेकिन वो दोनों बहुत मुख्तलिफ शख्सियात के मालिक हैं। अदाकारा का कहना था कि अगर लोग हमें सही मायनों में जान जाएं तो वो समझ जाएंगे कि हम दोनों एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ हैं। हम दोनों की हर वक्त नोक-झोंक चलती रहती है, हम एक दूसरे का कत्ल भी कर सकते हैं। बात जारी रखते हुए anushka sharma ने कहा कि मैं झूठ नहीं कह रही, मैं सच में उसका सर तन से जुदा कर दूंगी और वो मेरा कर देगा। अगर हम दोनों कभी रिलेशनशिप में आ गए तो हम दोनों को इस रिश्ते से बहुत मुख्तलिफ ख्वाहिशात होंगी। हम दोनों का दुनिया को देखने का नजरिया बहुत मुख्तलिफ है। वो बहुत हकीकत पसंद है, जबकि मैं इम्प्रैक्टिकल हूँ। मुझे वो पसंद है क्योंकि वो पुरकशिश है। anushka sharma ने यह भी कहा कि अदाकार के साथ रिलेशनशिप में होना फिलहाल मेरे लिए बहुत मुश्किल है। मैं ranveer singh की तरफ मायल जरूर हूँ, लेकिन उससे कुछ ज्यादा नहीं। ये बस एक कशिश है और मुझे लगता है कि वो एक अच्छा लड़का है और बात बस यहीं खत्म हो जाती है। ranveer singh और anushka sharma ने फिल्म band baaja baaraat के अलावा साल 2011 में सिनेमा घरों की जीनत बनने वाली फिल्म ladies vs ricky bahl में भी साथ काम किया और 2015 में फिल्म dil dhadakne do में भी बतौर जोड़ी नजर आए। साल 2017 में anushka sharma ने भारत के मायानाज क्रिकेटर virat kohli से मोहब्बत की शादी की, जिनके यहाँ बेटी वामिका की पैदाइश साल 2021 में हुई, जबकि रवां साल 2024 में बेटे अकाय की पैदाइश हुई। साल 2018 में ranveer singh ने साथी अदाकारा deepika padukone से शादी कर ली थी और दोनों जल्द अपने नन्हे मेहमान की आमद का इंतजार कर रहे हैं।